तो अश्यलेश की रिपोर्ट आप पे देखिए और इस मावले खोले कर एवीपी गंगा की टीम बेसिक शिक्षा मंतरी संदीप सिंग के पास पहुँची और जब उनसे स्कूलों में बिजली काट्टे पर सवाल किया गया तो उन्होंने बताया कि बिजली बिल का बकाया भु दिया गया है दो करोड तक पहुचाने का लेकिन इन सरकारी स्कूलों में अगर बिजली ही ना हो तो विभावक बच्चों को कैसे वेजे हमारे साथ में इस समय तेशिक चिक्षा मंतरी संदीप सिंग जी है उनसे बात करेंगे संदीप जी इतना बड़ा लक्षा आप लोग द्वारा समय से फूरा कलियर करा dirty अगया है यह कहीं कोई कोई कॉडिनेशं के देखात है इसको करवाने चيक करवाने के लिए बता दिए जितने स्कूल में गीजली का जो समस्या सामने सामने में आ prevention कि सभी उड़ी से जोड़ रख जाएगा सर अभी अभी फिर से हाप प्रशिदी विद्यालों की बात है तो दो साल तक हमारे सारे विद्याले बंद थे उससे पहले मिशन कायकल्ब के अंतरकत सभी विद्यालों की रूप रेखा हर एक चीज की सुविधाओं से जोडने का एक वर्याद अभ्यान चलाया गया और अब फिर से जब हमारे स्कूल खुल गए हैं तो हम सब फोकस कर रहे हैं सबसे पहला हमारा फोकस है कि बच्चों की स्ट्रेंथ स्कूल तक पूरे बच्चे वापस हैं उसके बाद मिशन कायकल्ब के अंदर भी सारे विकासकारे जो भी स्कूलों में मुलबूत सुविधाओं से जोडने का काम है वो क विध्यालें गोदलें और अपनी निदी के माद्यम से जितनी भी मूलबूत सुविधाओं हैं विध्यालें तक पहुचाने का प्रयास करें हमारा भी प्रयास है कि हम सब हर एक विध्याले तक हमने लक्ष लिया है कि इस वर्ष 25,000 विध्यालें को फरनीचर और स्मार्ट क्लासिस की सुविधा के माद्यम से हम सब लोग जोडने का कारी करेंगे तो हमारा प्रयास है कि सिक्षा विभाग एक बहुत महतपूर विभाग है जो की एक प्रदेश की नीव को मैं कहूंगा कि बनाने के लिए अपना दायत तुनिभाता है तो हम सब मिल करके ब परवाही आगे चलती है तो क्या अधिकारियों की जवाब नहीं होगी कारवाही होगी?